अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं M Ahmad nazeer और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी screw guage. तो आपकी बुक के अकॉर्डिंग भी चलेंगे और इसका कॉन्सेप्ट मैं देने की कोशिश करूंगा। अगर आप लोगों को वर्नियर कैलिपर्स का कॉन्सेप्ट याद है तो इसको भी याद करना कुछ मुश्किल नहीं होगा। ऐसी वैल्यू जो वर्नियर कैलिपर से मेजर नहीं की जा सकती, मीन कि अगर आपको 0.1 मिलीमीटर से ज़्यादा की एक्यूरेसी चाहिए होगी, ग्रेटर एक्यूरेसी देन 0.1 मिलीमीटर, तो आप यूज करते हैं screw guage का। और इस screw guage को हम माइक्रोमीटर screw guage का नाम भी देते हैं। माइक्रोमीटर screw guage का नाम भी इसको हम देंगे। If you want to calculate the value of the या value greater than 0.1 millimeter और want to get the accuracy greater than 0.1 millimeter. So सबसे पहले किसी भी इंस्ट्रूमेंट की कंस्ट्रक्शन को देखा जाता है कि किस चीज को हम नाम देते हैं screw guage का। तो हमारे पास जैसे कि वर्नियर कैलिपर, इसी तरह screw guage के अंदर भी दो स्केल्स होते हैं, इसके भी दो ही जॉज होते हैं। एक आपके पास फिक्स्ड होता है, एक आपके पास फिक्स्ड होता है और दूसरा आपके पास मूवेबल है। फिक्स्ड जॉ को हम नाम देते हैं या फिक्स स्केल को हम नाम देते हैं मेन स्केल का, जैसे कि हमने नाम दिया था वर्नियर में, इसमें भी इसका नाम मेन स्केल ही है। It is also just like a metre rod. और इस पे भी जो स्मॉलेस्ट रीडिंग देखी जाती है, स्मॉलेस्ट रीडिंग, स्मॉलेस्ट जो सबसे छोटी रीडिंग है ऑन फिक्स स्केल देखी जाती है बेटा least count कैलकुलेट करने के लिए। And the smallest reading on the main scale, M dot S लिख रहा हूं, वो वन मिलीमीटर ही है because it is just like a metre rod. और screw guage के अंदर आपके पास जो स्केल मूवेबल होता है, जो स्केल मूव कर सकता है, वो हमारा जो स्केल मूव कर सकता है वो हमारा सर्कुलर स्केल है, जिसके अंदर टोटल नंबर ऑफ डिवीजन उसके ऊपर हंड्रेड होती हैं, नंबर ऑफ डिवीजन्स। और ये वाला स्केल आपका फिक्स स्केल कहलाता है, जिसको आप मेन स्केल का नाम देते हो। और यहां पे जो मूवेबल स्केल है इसको हम रैचेट से क्लॉकवाइज रोटेट या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके हम इसको घुमाते हैं, इसके डिवीजन्स को मूव करते हैं। और इस पे हमेशा हमें आपको बड़े अच्छे से पता है कि टोटल नंबर ऑफ डिवीजन्स देखी जाती हैं जो कि आपके पास आ रही हैं हंड्रेड।
अब least count कैलकुलेट करने के लिए बड़े अच्छे से पता है कि प्रीवियसली इस टॉपिक में भी हमने डिस्कस किया था कि least count कैलकुलेट करने के लिए हम करते क्या हैं कि हम टोटल या स्मॉलेस्ट रीडिंग, स्मॉलेस्ट रीडिंग जो होती है मेन स्केल के ऊपर उसको डिवाइड कर देते हैं total number of divisions on movable scale. ये इन जनरल फार्मूला मैंने बताया था। Smallest reading on main scale, जो भी फिक्स स्केल होगा उसकी स्मॉलेस्ट रीडिंग को आप डिवाइड कर देंगे total number of divisions on movable scale, जो कि इस स्केल में हमारे पास सर्कुलर स्केल है। कौन सा स्केल है जी? Circular scale. Circular scale, number of divisions on circular scale. Ji smallest reading जो मेन स्केल पे आ रही है वो हमारी वन मिलीमीटर है और टोटल नंबर ऑफ डिवीजन जो सर्कुलर स्केल पे आ रही है वो हंड्रेड है। तो यहां से ये चीज क्लियर हो जाती है कि वर्नियर कैलिपर तो वन मिलीमीटर के टेंथ पार्ट तक वैल्यू मेजर कर रहा था, बट screw gauge से आप वन मिलीमीटर के हंड्रेड पार्ट तक वैल्यू को मेजर कर सकते हो। वन मिलीमीटर को जब हंड्रेड पे डिवाइड करते हैं तो आंसर आता है जीरो पॉइंट जीरो वन मिलीमीटर, और सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए मजीद टेन पे डिवाइड करते हैं। हिंट वही कि one centimetre is equal to ten millimetre, और मिलीमीटर से सेंटीमीटर में आते हुए आपको मजीद टेन पे डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा जी zero point zero zero one centimetre. The smallest reading which can be taken with the help of any measuring instrument is called the least count of that instrument, and the least count of the screw gauge is zero point zero one millimetre और zero point zero zero one centimetre. अब इससे इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के अंदर ही नहीं, नेक्स्ट टॉपिक में क्या मैं अभी ही क्लियर कर देता हूं कि आपने रीडिंग कैसे लेनी है। How can we take the reading with the help of screw gauge. तो इसका अगर आप कोई स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो रीडिंग लेने के लिए सबसे पहले इन्हीं दो स्केल्स की रीडिंग ली जाएगी, मेन स्केल रीडिंग और सर्कुलर स्केल रीडिंग। मैं zero error की तरफ फिलहाल नहीं जा रहा, तो मेन स्केल रीडिंग की बात करूं तो आपने जिसका भी डायमीटर या क्रॉस सेक्शनल एरिया कैलकुलेट करना है उसको इसके जॉस के दरमियान फिक्स करेंगे और ये चीज देखेंगे। देखिए ये स्केल जब सर्कुलर स्केल रोटेट करेगा तो यहाँ पे कुछ रीडिंग्स छुप जाएंगी, जितनी रीडिंग्स नजर आ रही होंगी, फर्ज करें यहाँ पे थ्री नजर आ रहा है तो मेरे पास जो मेन स्केल रीडिंग होगी वो थ्री मिलीमीटर या मेरे पास जो आ रही होगी थ्री सेंटीमीटर, ये आ जाएगी इसकी मेन स्केल रीडिंग। आप जब जॉस के दरमियान किसी भी चीज को फिक्सअप कर देंगे तो यहां पे जितनी रीडिंग्स आ रही होंगी डायरेक्टली यहां पे लिख दो, बहुत ही आसान सा तरीका है। उसके बाद आपने लेनी है सर्कुलर स्केल रीडिंग।
और जब भी मूवेबल स्केल की रीडिंग ली जाती है उसको हमेशा least count के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और मूवेबल स्केल पर एक्चुअली जो चीज चेक की जाती है वो ये देखी जाती है कि इसकी टोटल डिवीजन्स में से ऐसी कौन सी वो डिवीजन है जो मेन लाइन के साथ जाके मिल रही है। जैसे कि यहां पे इस लाइन के सामने screw guage के इस लाइन को फिजिक्स के अंदर नाम दिया जाता है इंडेक्स लाइन का। सर्कुलर स्केल की ऐसी कौन सी रीडिंग है जो इंडेक्स लाइन के बिल्कुल आमने सामने आ रही है? जैसे कि ये दो चीजें बिल्कुल आमने सामने आ जाएं, ये नीचे मेरे पास फर्ज करें ये आपके पास इंडेक्स लाइन है और सर्कुलर स्केल की रीडिंग है 30, ऐसी वो रीडिंग है जो इंडेक्स लाइन के सामने आ रही है, तो आप 30 लिख लें। नंबर लिखना आपने, least count क्या होता है जी, 0.001 सेंटीमीटर। इन दोनों को मल्टीप्लाई करें, जो आंसर आएगा वो सेंटीमीटर में आ जाएगा। और फाइनली जो ऑब्जर्व्ड वैल्यू होगी हमारे पास, अब इसमें हमने zero error की बात नहीं, ऑब्जर्व्ड वैल्यू इसको और इन दोनों वैल्यूज को ऐड कर दे, main scale reading plus vernier scale reading, ये हमारा होगा जी रिक्वायर्ड रिजल्ट। मैंने बहुत ही शॉर्टली आप लोगों को इसकी रीडिंग लेने का तरीकाकार बताया, क्योंकि इसकी रीडिंग जो ली जाती है एक्चुअली वो पेपर में नहीं बल्कि प्रैक्टिकल्स में पूछी जाती है। तो अपना बहुत सारा सा ख्याल रखिएगा, वीडियोस को पूरा ज़रूर देखा करें। मैंने एक्चुअली ये शुरू भी इसलिए किया था ताकि मैं बेसिक्स को क्लियर कर सकूं। सो होपफुली आप लोगों को ये video ज़रूर पसंद आई होगी और इसको दूसरों के साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।